SSC JE 2024 7 6 2024 shift number एक, एक सबसे लेटेस्ट पेपर में से एक एग्जामिनेशन आपके पास में, ठीक है। आने वाले जो कमिंग एसएससी के एग्जाम है अति महत्वपूर्ण है, देख के जाओ किस तरह के पैटर्न्स, किस तरह की वैरायटीज न्यू वेंडर जो है वो आप लोगों से पूछ रहा है। तो ये हमारे पास में है सात छह दो हज़ार चौबीस शिफ्ट नंबर एक का पेपर। इसकी Complete Reasoning जो है इसके ऑल 50 क्वेश्चंस के बेहतरीन मेथड्स के साथ, थॉट प्रोसेस के साथ में, elimination method के साथ में हम लोग सॉल्यूशन देखने वाले हैं। एसएससी के सारे कमिंग एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट आपके पास में हो जाता है। तो सेशन को लाइक एंड शेयर कर दो, शुरुआत कर देते हैं हम लोग इसकी। आइए, एक निश्चित कोड भाषा में बियर को लिखा जाता है 9715 कोडित किया जाता है, रस्ट को 8962 के रूप में कोडित किया जाता है। तो उसी भाषा में आर के लिए क्या कोड होगा? यह बहुत स्टैंडर्ड सा पैटर्न है, जितने अक्षर हैं उतने ही डिजिट आ रहे हैं, जितने अक्षर हैं उतने ही डिजिट आपके पास में आए हैं। तो इन क्वेश्चंस में एलिमिनेशन कैसे लगाना है? आर का कोड चाहिए, आर रस्ट में है, आर बियर में है, दोनों में देखा जाए तो दोनों में आर समान है, दोनों में आर कॉमन है, तो आर का कोड भी कॉमन होना चाहिए। तो 8962, तो यहां अगर हम लोग देखें तो 9 ऐसा है जो दोनों में कॉमन है। इसका मतलब सीधी सी बात है, अगर आर कॉमन था आर का कोड भी कॉमन होगा। और जितने अक्षर उतने ही डिजिट का मतलब यह था कि प्रत्येक अक्षर के लिए एक डिजिट आपके पास में आई है, ठीक है। आगे आओ, प्रश्न है यहां पर a plus B का मतलब है A is the brother of B, A minus B का अर्थ है A is the mother of B, A गुणा बी का अर्थ है is the wife of B, A division B का अर्थ है is the father of B. तो how is S related to M, S का एम से क्या संबंध है? इस रिलेशन को आप एक झलक में देखते हो, आपको नजर आ रहा है कि सर ए के बाद में बी आया है, और ए के बाद में अगर बी हमारे पास में आया है तो देखिए ए के बाद में बी आया, पहले ए को पढ़ो बाद में बी को पढ़ो, फॉरवर्ड कोडिंग हमारे पास में है। तो यहाँ ये कोड आपके पास में है, इससे आपको यहाँ पर जो है इसके लिए फैमिली ट्री बनाना है और फैमिली ट्री बना के इसका आंसर लाना है। चलिए देखें, एन इंटू एस हमारे पास में है, एन एस की पत्नी है। आगे देखो एस डिवीजन ए हमारे पास में है, तो एस ए का पिता है। आगे देखो ए प्लस are हमारे पास में है, तो ए आर का भाई है, ए जो है वो किसका भाई है, आर का भाई है। आगे देखो आर माइनस एम हमारे पास में है, तो यहां देखिए आर एम की मां है, ठीक है। तो एस एम से किस प्रकार संबंधित है? एस जो है हमारे पास में एम से कैसे संबंधित हो जाएगा? एम के माँ और माँ का यहां पर देखा जाए तो पिता है, और माँ का पिता यहां पर हो जाएगा मदर्स फादर यानी कि नाना। कौन से विकल्प में? ए विकल्प में। बहुत आसान ये सवाल होते हैं, फॉरवर्ड रीड करो। काम का संबंध है कि प्लस दिखा है तो प्लस के लिए भाई आना चाहिए, माइनस के लिए मदर, गुणा के लिए वाइफ। केवल इस चीज पे नजर दो स्क्रीन के ऊपर, डायग्राम बनाने में दो चार सेकंड से ज्यादा का समय आपको इसके नहीं लगता है, और फिर किसी के बीच में भी रिलेशन पूछा जा सकता है। आ गया, अगला देखें, दी गई कूट भाषा में एन के लिए हमारे पास में क्या कोड होगा? ठीक है, तो देखो एन का कोड हमको चाहिए चार अक्षर चार डिजिट, चार अक्षर चार डिजिट, दोनों में देखो तो एन के अलावा और कुछ कॉमन नहीं है। अगर केवल एन कॉमन है और एक अक्षर के लिए एक डिजिट आता है तो एन का डिजिट भी कॉमन होना चाहिए। देखो छह दो चार आठ, यहां पर आठ ऐसा है जो दोनों जगह कॉमन है, यानी कि एट हमारे पास करेक्ट आंसर यहां पर होगा। आ गया हो। नेक्स्ट देखें, एक निश्चित कूट भाषा में वी आर फ्रेंड्स को लिखा जाता है A J E R K L के रूप में कोडित किया जाता है, फ्रेंड्स आर एवर को लिखा जाता है E R A J P U के रूप में। तो दी गई भाषा में फॉर एवर को कैसे लिखा जाएगा? ठीक है, देखो फॉर एवर जो है इसका कोड आप लोगों से पूछा गया है। अब यहां पे देखो फॉर एवर तो हमारे पास में इन दोनों में नहीं आ रहा, ठीक है, फॉर एवर तो हमारे पास में इन दोनों में नहीं आया है। ठीक है, तो देखो एवर इसके अंदर था और एक फोर इसके अंदर था, ये हमारे पास में फॉर एवर यहां पर आ जाता है। तो how is forever written in the given language, friends are forever. ठीक है, थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक है, यहां देखो इंग्लिश में फॉर एवर लिखा है और यहां ये फॉर को खा गया। नया शब्द नहीं है, वही शब्द है जो हमारे पास में यहां पर आया है। तो अब देखो इसमें सीधा किलर आर्ग्यूमेंट, कैसे कुछ सेकंड में इसका उत्तर आएगा। किलर आर्ग्यूमेंट लगाओ कि सर यहां पे हमारे पास फॉरएवर है, फॉरएवर यहां पर नहीं है, इसका मतलब फॉरएवर का कोड भी इन तीनों में से नहीं हो सकता। तो एजे आंसर नहीं हो सकता, ई आर आंसर नहीं हो सकता, के एल आंसर नहीं हो सकता, तो ए हमारे पास में करेक्ट आंसर यहां पर होगा, ए हमारे पास में यहां पर कोड हो जाएगा किसका, फॉरएवर का। तो जब हमारे पास इस तरीके से सवाल हो और इसमें जो मैचिंग हमको करनी है उस मैचिंग में केवल ऐसा दे रखा है कि इस सेंटेंस में फॉरएवर था, कोड भी यहीं पे होगा, यहां नहीं है, यहां कोड नहीं होगा, सीधा एलिमिनेशन इन क्वेश्चंस के अंदर लगाना है। आगे अगला देखें, एक निश्चित कोड भाषा में डिफॉल्ट को लिखा जाता है D T L A U F E. ठीक है, देखिए क्या लिखा हुआ है, एक तो आप ध्यान से देखो सभी के अंदर रीअरेंजमेंट है। ठीक है, F A U L T हमारे पास में है, सभी के अंदर क्या है, रीअरेंजमेंट है। ठीक, D T L U A F E, तो ये हमारे पास में हुआ। इसमें आप देखो कि सर डी इधर आया है, टी हमारे पास में इस तरफ आ रहा है, और इन अक्षरों को ध्यान से देखो, एल इधर है, यू इधर है, ए इधर है, एफ इधर है, ई इस तरफ है। एक अक्षर एजिटिस है, बाकी सब में इस तरीके से रीअरेंजमेंट चला है। पुनर्व्यवस्था का एक टाइप हमारे पास में। इसी तरीके से यहां देखो बी एजिटिस समान है और बाकी जो देखा जाए उन सब के अंदर क्रॉस के रूप में रीअरेंजमेंट है, रिवर्स ऑर्डर में लिख दिया। इनको क्या किया है, रिवर्स ऑर्डर में लिख दिया है एक तरीके से। तो अब फैंटास्टिक में आप ध्यान से देखो, इसी तरीके से देखो एफ एजिटिस होगा, इसको उल्टे क्रम में लिख दो Y S A T N A, ये हमारे पास में यहां पर आया है। कौन से विकल्प में है, ए विकल्प में आपको दे रखा है, ए आपके पास करेक्ट आंसर यहां पर होगा। आगे आओ, नेक्स्ट देखो, ए प्लस बी का अर्थ है ए बी की मां है, ए बी का भाई है, सभी के अंदर फॉरवर्ड कोडिंग आपको दे रखी है, पहले ए है बाद में आपको बी दे रखा है यहां पे, ठीक है। तो अब देखो <clears throat> इसके अंदर अगर हम लोग देखें तो यहां सभी में फॉरवर्ड कोडिंग है, फॉरवर्ड पढ़ो, माइनस के लिए ब्रदर पढ़ो, प्लस के लिए मदर पढ़ो, ये यहां पे क्लियर है। अब सवाल में वास्तव में समय कितना देना है, सवाल को तो देख के हमें पता लग गया फॉरवर्ड कोडिंग है इसके अंदर, कितना समय वास्तव में सवाल में लगना चाहिए, ठीक है। तो यहां एल और आर का रिलेशन चाहिए, एल इधर है आर इधर है। चलिए देखिए एल गुणा एम, तो गुणा का अर्थ है हमारे पास में बहन, तो एल एम की बहन है। आगे आ जाओ, एम प्लस क्यू, तो प्लस का अर्थ है मां, तो एम क्यू की मां है। आगे आ जाओ, क्यू माइनस आर, तो माइनस का अर्थ है क्यू आर का भाई है, ये रिलेशन हो गया। ये पूरा संबंध हमारे पास में हुआ फॉरवर्ड कोडिंग में। दो सेकंड में आप इसका रिलेशन छाप सकते हो। पूछा है एल आर से कैसे संबंधित है, एल आर का क्या लगेगा, आर की मम्मी की बहन है, और मम्मी की बहन क्या उधर जी, मदर सिस्टर, कौन से विकल्प में, डी विकल्प में। मां की बहन है, मौसी का रिलेशन हमारे पास में यहां पर होगा। आगे बढ़े, प्रश्न देखें, यदि फोर्सिंग शब्द के प्रत्येक अक्षर को अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में व्यवस्थित किया जाए तो कितने अक्षरों की स्थिति अपरिवर्तित तो रहेगी। देखिए फोर्सिंग हमारे पास में यहां पर है, प्रत्येक अक्षर को वर्णमाला क्रम में व्यवस्थित किया जाए, ठीक है। तो वर्णमाला क्रम में अगर इसको व्यवस्थित करते हैं तो सबसे छोटा हमारे पास में देखिए सी है, सी के बाद अगर हम लोग देखते हैं तो ये हमारे पास में यहाँ पर एफ हो जाता है, एफ के बाद में जी है, जी के बाद में आई है, आई के बाद अगर देखें तो ये हमारे पास में एन है, ओ है, आर यहाँ पर है। बढ़ता हुआ क्रम हो गया सारे अंग्रेजी वर्णमाला के अकॉर्डिंग जो अक्षर होते हैं ए से जेड तक के। अब देखो इसने पूछा है कितने अक्षरों की स्थिति अपरिवर्तित रहेगी। देखो सी और एफ ये तो बदल गया, यहां भी बदल गया, R G C I I N N O G R, एक भी अक्षर नहीं है जो अपनी जगह पे हो। तो यहां अगर हम लोग देखें जीरो अक्षर ऐसे हैं, शून्य अक्षर ऐसे हैं जिनकी स्थिति अपरिवर्तित तो रहेगी, ठीक है। एक भी अक्षर नहीं है जिसकी स्थिति अपरिवर्तित रही हो, सब बदल गए हैं। बढ़ते हुए क्रम में लिख दिया तीन छह नौ, तीन छह सात नौ चौदह पंद्रह अठारह। आगे आ जाओ, नेक्स्ट देखें, यदि एक्वायर शब्द के प्रत्येक अक्षर को अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में व्यवस्थित किया जाए तो कितने अक्षरों की स्थिति अपरिवर्तित रहेगी, ठीक है। रिसेंट एसएससी के एग्जाम में अल्फाबेट टेस्ट की बहुत तरह की वैरायटी पूछी गई है, आप देख सकते हो हर एक एग्जाम के अंदर ये वैरायटी आती है। और मास्टर स्ट्रोक सीरीज मैंने आपको करवा रखी है यूट्यूब पे, उस सीरीज को देखो, सारे पैटर्न्स को आप कवर करना चाहते हो, बहुत हेल्पफुल रहेगी, ठीक है। इस तरह के सारे पैटर्न उसके अंदर आपको मिलेंगे। जैसे देखो एक्वायर हमारे पास में है, एक्वायर शब्द के प्रत्येक अक्षर को अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में व्यवस्थित किया जाए, तो हमने किया ठीक है भैया कर देंगे।
अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में व्यवस्थित करो, ए से जेड का क्रम, ए है, ए के बाद सी है, सी के बाद ई है, ई के बाद आई है, आई के बाद हमारे पास में क्यू आर यू। कितनों की स्थिति अपरिवर्तित रही है? तो ध्यान से देखो सर, ए अपरिवर्तित है, सी अपरिवर्तित है, ये बदल गया, ये बदल गया, ये बदल गया, आर अपरिवर्तित है, ये बदल गया। तीन अक्षर ऐसे हैं हमारे पास में थ्री जिनकी स्थिति बिल्कुल अपरिवर्तित रही है, कोई चेंज उसके अंदर नहीं है। आगे आओ, अगला देखें, एन आर एम जे अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में आधार पर एक निश्चित तरीके से पी टी ओ एल से संबंधित है। तो लेटर से लेटर का रिलेशन है हमारे पास में, ठीक है, इसका रिलेशन दे रखा है पी टी ओ एल के साथ में। तो अब आप देखो कि सर 14, 18, 13, 10, 16, 20, 15, 12। अब अगर पहले से पहले में रिलेशन देखा जाए, प्लस का दो है, यहां देखो प्लस का दो है सर, तेरह से पंद्रह प्लस का दो है, दस से बारह प्लस का दो है। सभी के अंदर हमारे पास लेटर से लेटर प्लस के टू का रिलेशन है, फर्स्ट टू फर्स्ट का रिलेशन हमारे पास में है, पहले से पहले का संबंध हमारे पास में यहां पर है, ठीक है। अब आप देखो टी एक्स एस पी को अगर हम लोग देखें, प्लस का दो करेंगे, प्लस का दो करने पर वी है, प्लस का दो करने पर हमारे पास जेड है, प्लस का दो करने पर यू है, प्लस का दो करने पर आर हमारे पास में है, ठीक है। वी जेड यू आर कौन से विकल्प में है? ए ऑप्शन में हमें दे रखा है, ए हमारे पास करेक्ट आंसर होगा। पहले से पहले में सबसे बेसिक लॉजिक में से एक हो जाता है, सबसे बेसिक पैटर्न में से एक पैटर्न ये आपके पास में कोडिंग डिकोडिंग का होता है। आ गया, नेक्स्ट देखें, एल एम एन बी अंग्रेजी वर्णमाला क्रम के आधार पर एक निश्चित तरीके से पी क्यू आर एफ से रिलेटेड है। तो एल एम एन बी हमारे पास में यहां पर है, जिसको पी क्यू आर एफ यहां पर लिखा जाता है, ठीक है। तो देखिए यहां हमारे पास में बारह, तेरह, चौदह, दो हमारे पास में है, छः, अठारह, सत्रह, सोलह हमारे पास में है। तो प्लस का चार है, प्लस का चार है, प्लस का चार है और प्लस का चार हमारे पास में यहां पर है, ठीक है। तो अब आप देखो यहां हमारे पास उसी भाषा में के टी एस ओ को कैसे लिखेंगे, बेसिक सा रिलेशन। अब इससे बेसिक क्या होगा, फिक्स संख्या जुड़ रही है, प्लस का चार करो ओ है, प्लस का चार करो एक्स है, प्लस का चार करो तेईस है, प्लस का चार करो एस हमारे पास में ओ एक्स डब्ल्यू एक्स। कौन से विकल्प में, बी ऑप्शन में हमें दे रखा है, बी हमारे पास में करेक्ट आंसर यहां पर होगा। आ गया, नेक्स्ट देखें, अंग्रेजी वर्णमाला क्रम के आधार पर दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आना चाहिए, प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा, ठीक है। तो देखो यहां हमारे पास में दो तरह के लेटर यहां पर हुए, एल से एम, एम से एन, एन से ओ, ओ से हमारे पास में यहां पर पी होगा। एक एक लेटर बढ़ता हुआ जा रहा है, इस हिसाब से दो विकल्प बचे। यहां देखो क्यू से आर प्लस का एक है, आर से एस, एस से टी, टी से यू यहां पर होगा, और ऐसा आंसर है हमारे पास में ये। अगर यहां पे तीन अक्षर हैं इसका मतलब तीन सीरीज थी, पहले अक्षर की श्रृंखला, दूसरे की और तीसरे की। अब दो सीरीज आपको अधिकतम चेक करनी पड़ती है, तीनों ऑप्शंस एलिमिनेट हो जाते हैं और जैसे एलिमिनेट होते हैं आंसर लगा दो, सारी सीरीज आपको चेक नहीं करनी होती है। आ गया अगला देखो तो F X I C U F फिर से तीन तीन की सीरीज हमारे पास में है। अगर विकल्प को देखें एस आर एस टी तीन तरह की वैरायटी, ओ एम एन एल चारों अलग है। स्मार्ट अप्रोच ये कहती है कि हम दूसरी सीरीज को चेक करेंगे तो एक बार में उत्तर आएगा। तो देखिए यहां हमारे पास x से u है, हमारे पास में माइनस का तीन है, u से r माइनस का तीन है, माइनस का तीन यहां पर, माइनस का तीन यहां पर, क्या हो जाएगा L यहां पर होगा। कौन से विकल्प में है, D विकल्प में हमें दे रखा है, D हमारे पास में करेक्ट आंसर यहां पर बनेगा। आ गया नेक्स्ट देखो B F S C G I D H J E I K, next हमारे पास में यहां पर क्या हो जाता है, ठीक है। तो देखो ऑप्शंस को अगर हम देखें तीन तीन अक्षर की श्रृंखला है, एफ ई एफ जी तीन तरह की वैरायटी, जे जे आई के तीन तरह की वैरायटी, एल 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 एम, ठीक है। पहली और दूसरी सही सीरीज है और हो सकता है एक बार में आंसर आ जाए या हो सकता है आपको दोनों चेक करने पड़े। देखिए बी से सी, सी से डी, डी से ई, ई से एफ हमारे पास में होगा, एफ जी प्लस का हमारे पास में एक है, एच आई और ये जे। बहुत ही बेसिक सीरीज, मतलब इनसे बेसिक क्या ही होगा, बहुत ही आसान स्तर के क्वेश्चंस आपके पास में हो जाते हैं, एक एक का अंतर है, सीधा सीधा। इतना तो अंग्रेजी वर्णमाला बोलना बचपन में सीखता है बच्चा, वही दे रखी है। आगे आओ नेक्स्ट देखें, B L F D H J F S J H F L question mark हमको दे रखा है। इस बार श्रृंखला में कॉमा नहीं लगाया, स्पेस लगा के दे रखी है आपको, ठीक है। तो देखिए बी से डी प्लस का दो, प्लस का दो, प्लस का दो, सभी जगह प्लस का दो चला है सर, तो अगला प्लस का दो करेंगे तो आठ और दो दस, जे हमारे पास में होगा। कौन से विकल्प में, सब में दे रखा है। तीसरी सीरीज देखो, एफ से एच प्लस का दो है, एच से जे प्लस का दो है, जे से एल प्लस का दो है, एल से हमारे पास में एन होगा। तो ये कौन से विकल्प में है, डी विकल्प में दे रखा है। पहला अक्षर जे, आखिरी एन है, दो ही सीरीज आपने चेक करी है, सारी सीरीज आपको चेक नहीं करनी थी। आगे बढ़े, अगला देखो V W Z B C F H I L N O R T U X, next हमारे पास में क्या बनेगा, ठीक है। तो देखो वी हमारे पास में यहां पर है, <clears throat> जेड वाई जेड वाई दो तरह की वैरायटी है, ए बी ए बी दो तरह की वैरायटी है, सी ई डी तीन तरह की वैरायटी है। थर्ड सीरीज चेक करो स्मार्टली, जेड से एफ आ रहा है सर प्लस का छह है, एफ से एल प्लस का छह, एल से आर प्लस का छह, आर से प्लस का छह।
अब देखो प्लस का छः आप करते हो तो चौबीस और छः हमारे पास में बनेगा यहाँ पर डी, और डी है हमारे पास दो विकल्पों में। अब पहली या दूसरी कोई सी भी श्रृंखला चेक कर लो, जैसे दूसरी को करूँ डब्लू से सी प्लस का छः ही है, प्लस छः प्लस छः पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस और छः हमारे पास में यहाँ पर आएगा ए, ठीक, तो बी करेक्ट आंसर हमारे पास में बनेगा। ठीक है, इक्कीस में छः जोड़ोगे तो ये आता है ट्वेंटी सेवन। अंग्रेजी वर्णमाला छब्बीस तक है, जब भी छब्बीस से बड़ा हो जाए छब्बीस घटा दो, एक बचा एक आता है ए के लिए। आ गया। अगला देखिए, अंग्रेजी वर्णमाला क्रम के आधार पर दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आना चाहिए। तो यहां हमारे पास में आ, सीरीज आपको दे रखी है, चार हमारे पास में लेटर्स है, चारों लेटर्स में सीरीज आपको देखनी है। ठीक है, अब इन सवालों में सारी सीरीज आपको नहीं चेक करनी होती, स्मार्टली चलना है। जैसे विकल्प अगर आप देखोगे तो सभी जगह वाई दिख रहा है। अब अगर इस सीरीज को चेक किया तो टाइम वेस्ट हो रहा है एग्जाम में बस। ए एच बी ए ये तीन तरह की वैरायटी है, I S I जे तीन तरह की वैरायटी, एन डी एन के तीन तरह की वैरायटी, कोई सी भी सीरीज चेक कर लो। सी से आई है प्लस का छः है सर, आई से ओ है प्लस का छः है सर, पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस और छः ए हमारे पास में आएगा, तो दूसरा अक्षर ए हमारे पास में है। अब तीसरा चेक कर लो, के से क्यू हमारे पास में ग्यारह से सत्रह प्लस का छः है, सत्रह छः तेईस है सर हमारे पास तेईस, और ये हमारे पास छः सी है, छः और तीन नौ यानी कि आई हमारे पास में होगा। कौन से विकल्प में है? ए ऑप्शन में। तो हमने फर्स्ट और थर्ड दो सीरीज चेक करी, और जैसा मैं कहता हूं कि आपको दो से ज्यादा सीरीज नहीं चेक करनी होती, भले ये चार अक्षर की श्रेणियां हो या पांच अक्षर श्रेणियां हो। आ गया। अगला देखें तो यहां उस शब्द जोड़ी का चयन करो जो नीचे दिए गए शब्दों की जोड़ी में व्यक्त किए गए संबंध के समान सबसे अच्छा प्रतिनिधित्व करता है। तो यहां देखिए दो रिलेशन हमको दे रखे हैं, लार्ज का संबंध बिग के साथ में है, बड़ा का रिलेशन बड़ा के साथ में है। ध्यान से देखो, लार्ज भी किसी चीज के बड़ा होने के संदर्भ में है, बिगर होने के संदर्भ में है, और बिग भी हमारे पास बड़ा होने के संदर्भ में है। दोनों के दोनों सर देखते ही हम कह सकते हैं समानार्थी। अब ऐसा का ऐसा रिलेशन आपको जनरल नॉलेज, सोशल इंटेलिजेंस आपकी ये चेक करता है, आपको विकल्प में देखना है। तो देखिए सेम और अलाइक ये दोनों एक जैसे ही हैं, ठीक है। फार और नियर ये तो विपरीत हो गए, फर्स्ट और लास्ट विपरीत हो गए, डिमोलिश और रिपेयर विपरीत हो गए, बाकी तीनों विपरीत के युग्म है। केवल ए ऑप्शन ऐसा है जिसके अंदर सिमिलर आपको यहां पर रिलेशन दे रखा है, समानार्थी यहां पर हो जाते हैं। आगे बढ़े, नेक्स्ट देखो, हॉर्स का रिलेशन मेयर से है, तो हॉर्स और मेयर, घोड़ा और घोड़ी, दोनों एक दूसरे के काउंटर जो हैं वो हमारे पास क्या हो जाते हैं, जेंडर्स, अपोजिट जेंडर्स यहां पे हैं, ठीक है। तो देखो अपोजिट जेंडर ये हमारे पास में है, तो यहां आप देखोगे ड्रोन, बतख, मोर, लोमड़ी, हिरण, हिरणी, तो यहां हमारे पास बक और डोई, फॉक्स और गूज, लोमड़ी और बतख ये रिलेशन नहीं होता, पिकॉक और विक्सन नहीं हो सकता, ड्रोन और डक हमारे पास नहीं होता। सही रिलेशन है बक एंड जॉ, हिरण और हिरणी जो है वो एक दूसरे के काउंटर जेंडर्स हैं, ठीक है। आगे आओ, नेक्स्ट देखो, ए एफ नाइनटीन एक निश्चित तरीके से सी एच सिक्सटीन से संबंधित है, उसी तरह जी एल तेईस I N twenty से संबंधित है। समान तर्क का पालन करते हुए एम आर छत्तीस निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ठीक है, तो देखो यहां सर हमारे पास में ए एफ नाइनटीन इस जगह पे है, सी एच सोलह हमारे पास यहां पर है, ए से सी प्लस का दो है, एफ से एच प्लस का दो हमारे पास में यहां पर हुआ है, ठीक है, जी से आई प्लस का दो है, एल से एन प्लस का दो है, तेईस से ये हमारे पास माइनस का तीन है, ठीक है। तो इधर देखो छत्तीस से माइनस का तीन करोगे थर्टी थ्री हमारे पास में आएगा, और इधर देखा जाए प्लस का दो करने पर ओ है, प्लस का दो करने पर टी है, तो इन दोनों में प्लस का दो हो गया अक्षरों में, ओ टी तैंतीस आपके पास बनेगा। कौन से विकल्प में है कि सर डी ऑप्शन में दे रखा है। अल्फा न्यूमेरिक आप लोगों से यहां पर रिलेशन पूछा गया है। आगे आओ, नेक्स्ट देखो, आई के थ्री एक निश्चित तरीके से ई ओ सेवन से संबंधित है, उसी प्रकार Y O five U S nine से संबंधित है। समान तर्क का पालन करते हुए जेड यू फाइव निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ठीक है, तो देखो, ठीक है, ये देखो ये हमारे पास नाइन है, इलेवन है, ये हमारे पास पाँच है, फिफ्टीन हमारे पास यहाँ पर है, माइनस का चार हुआ, प्लस का चार हुआ, इधर देखो प्लस का चार हमारे पास में है, ठीक है, पाँच से नौ आ रहा है, प्लस का चार यहाँ पर हो रहा है, ठीक है, माइनस का चार करे इधर, प्लस का चार करे इधर, तो यही लॉजिक लगा दो, माइनस का चार करोगे तो ये हमारे पास में आ जाएगा सर we, और प्लस का चार आप करते हो तो इक्कीस चार पच्चीस वाई होगा। इधर देखा जाए आपको प्लस का चार करना है तो ये हो जाएगा पाँच और चार नौ, तो वी वाई नाइन हमारे पास कौन से विकल्प में, सी में। बहुत ही बेसिक और सबसे आसान टाइप के क्वेश्चंस आपको वन बाय वन देखने को मिले हैं, ठीक है, आगे आओ, नेक्स्ट देखो, वाई वी फिफ्टीन एक निश्चित तरीके से टी क्यू तेरह से संबंधित है, ठीक है, तो देखो वाई बी पंद्रह अप डाउन फॉर्मेट में आपको इन्हें लिखना होता है तुरंत लॉजिक को देखने के लिए। सर संख्या में तो माइनस दो है और ये बाईस है, ये हमारे पास वाई पच्चीस है, टी बीस क्यू सत्रह। इधर अगर देखा जाए तो सर हमारे पास माइनस का पांच है, यहां देखोगे माइनस का पांच है, सभी के अंदर माइनस का पांच हुआ है। अब देखो अगर यही लॉजिक इधर लगाता हूं तो ये आएगा एस, माइनस का पांच करता हूं तो ये हमारे पास में पी, और इधर माइनस का दो करता हूं तो ग्यारह आ जाएगा। एस पी इलेवन कौन से विकल्प में है कि सर ये हमें दे रखा है बी ऑप्शन के अंदर, बी हमारे पास करेक्ट आंसर होगा। आ गया, नेक्स्ट देखो, ये हमारे पास में वीओडी बैच है। VOD batch Balram sir reasoning mobile application पर आपके लिए अवेलेबल है। ये बैच एक कंप्लीटली रिकॉर्डेड बैच है, दो मोड में आपको ये मिल जाता है, ठीक है। एक आपके पास स्लो मोड जिसके अंदर आप आराम से हर एक टॉपिक को मल्टीपल क्लासेस में समझते हुए एकदम जीरो लेवल से समझते हुए चलते हो, और इसके अंदर आपको डेढ़ सौ प्लस क्लासेस मिल जाती हैं। दूसरा है रिवीजन मोड, कि आपके रिवीजन का ध्यान रखते हुए रिवीजन के हिसाब से इसके अंदर एक टॉपिक एक क्लास वन शॉट रिवीजन वाली वीडियोस आपको यहां प्रोवाइड कर रखी हैं।
तो ये आपके लिए एक ज़बरदस्त बैच हो जाता है। और Reasoning के प्रत्येक एग्जाम के लिए, भले ही वो स्टेट लेवल का एग्जाम हो, सेंट्रल लेवल का एग्जाम है, स्टेट लेवल का एग्जाम है, सबके लिए उपयोगी है। एसएससी, रेलवे, सभी एग्जाम के लिए उपयोगी है। Complete Reasoning को कवर करता है, ठीक है। ये आपको Balram sir reasoning mobile application पर अवेलेबल है और अभी बेहतरीन ऑफर इसके ऊपर रनिंग है आप लोगों के लिए, तो आपको ज्वाइन करना चाहिए। आ गया नेक्स्ट देखो, पी एस सेवेंटी सेवन एक निश्चित तरीके से यू एक्स एक सौ आठ से संबंधित है, ठीक है। तो पी एस डबल सेवन यहां पर है, यू एक्स एक सौ आठ से संबंधित है, ठीक है। तो आप देखो कि सर ये 16 है, 21 है, यहाँ 19 है, यहाँ 24 है, तो इधर हमारे पास प्लस का 5 है, यहाँ हमारे पास प्लस का 5 है, यहाँ 77 से देखो तो 23 और 8 हमारे पास 31 ऐड हो रहा है सर। आगे देखा जाए कि सर 18 से इधर देखो तो 31 ही ऐड हुआ है, तो इधर भी 31 ऐड करेंगे तो 90 आ रहा है। 90 हमारे पास केवल एक ही विकल्प में है, डी में। तो केवल संख्या से संख्या का रिलेशन जो हमने देखा है वही सफिशिएंट है यहाँ पे तीन ऑप्शंस को एलिमिनेट करने के लिए, ठीक है। इसी तरीके से अक्षरों के बीच में भी आप रिलेशन देख सकते हो, सामान्य सा कॉमन सा क्वेश्चन आ गया हो। नेक्स्ट देखें तो यहां देखिए पूरी पूरी संख्या जो है इसके ऊपर ऑपरेशन आपको लगाना है, ठीक है। तो देखो यहां हमारे पास दो सेट दे रखे हैं, दोनों सेट के बीच में रिलेशन आपको देखना है। छह चौबीस बारह सात छत्तीस तेरह। तो यहां देखा जाए तो आपके पास में आप रिलेशन यहां पर देख सकते हो कि सर देखो आ, ये छोटी संख्या है, दोनों बड़ी संख्याएं हैं, सबसे बड़ी बीच वाली है, इन दोनों का योगफल 30, इनके बीच में अंतर देखो 18, इनका योगफल है 36, इनके बीच में अंतर देखो 12। इस तरीके से इनके कॉम्बिनेशन आप लिखोगे तो जल्दी आंसर आपको दिख जाता है, ठीक है। यहाँ देखो ये हमारे पास कितना है, फोर्टी थ्री है, इनके अंतर की मैं बात करूँ 29 है, इनका योगफल हमारे पास 49 है, इनके डिफरेंस की मैं बात करूँ तो ये हमारे पास में 3 और 2 23 है। क्या कोई रिलेशन यहाँ पे है? 30 से 12 का संबंध ढाई गुना है सर, 12 से 18 डेढ़ गुना है, यहाँ ऐसा कोई संबंध नहीं है। छत्तीस से छः का रिलेशन स्क्वायर है, छः गुना है, सात का स्क्वायर है, ये मिल गया। ये वाला संबंध है, क्या लगा है? वर्ग का संबंध लगा है, ये वाला रिलेशन है। कौन सा संबंध है? वर्ग का संबंध। देखो इन सवालों में दिमाग हमारा कभी भी सोचना बंद नहीं करता, हमेशा दिमाग चलता है। आप ये नहीं भी लिखोगे, इसको देखकर भी आपका दिमाग इसके बारे में सोचना बंद नहीं करता, ठीक है। तो अपने दिमाग का थोड़ा सा साथ दो, और मैं कहता हूं कि इन सवालों में आपको पेन और दिमाग दोनों साथ में चलाओ। संख्याओं के साथ में ये कॉम्बिनेशंस आपको जरूर लिखने हैं, और ऐसा लगे कि वर्ग और घन की आवश्यकता है तो इनके वर्ग भी आसपास यहां पे लिख दो।
उससे क्या होगा कि जो भी लॉजिक होगा वो तुरंत आप पकड़ पाओगे और ये ज्यादा टाइम टेकिंग आपके पास नहीं होता। ये होता है कि आप ये लिखोगे तो भी आपके पांच सात सेकंड खर्च होंगे, लेकिन गारंटी होगी कि आप आंसर पे जल्दी, निश्चित और हर बार पहुंचोगे। यही अंतर है एक अच्छे स्टूडेंट्स में और जो क्वेश्चन छोड़ देते हैं उनके बीच में टाइम खराब कर देते हैं। टाइम खराब करना अफोर्ड ही नहीं कर सकते आजकल के एग्जाम में, तो आपको पेन और दिमाग दोनों का इस्तेमाल करना है आंसर पे पहुंचने के लिए इस प्रकार से, ठीक है, तभी आप तुरंत पहुंच पाते हो। पैटर्न क्या लगा है? पैटर्न लगा है कि अगर हमारे पास में ए बी सी कोई सेट है, सेट का मतलब होता है तीन संख्याओं में आपस में कोई ना कोई रिलेशन है इस तरीके से, तो ये रिलेशन हमारे पास में था बी प्लस सी जो है इसका वर्गमूल अगर हम लेते हैं तो ये ए के बराबर है। ये पैटर्न यहां फॉलो हुआ है, ठीक है। अब इस तरह का पैटर्न 106 और 5 111 किसी का वर्ग नहीं है, 66 और 15 हमारे पास में ये हो जाएगा 81, 9 का वर्ग है, इन दोनों का योगफल कितना हो रहा है 81, ठीक है। इधर 12 18 30, इधर हमारे पास में नहीं, तो सही आंसर है बी हमारे पास में। आगे बढ़े, अगला देखें, 432 8 9 54 6 हमारे पास में यहां पर है, ठीक है। तो आप देखो कि सर 4 32 8 क्या रिलेशन है, ये तो बड़ा कॉमन सा संबंध है, eight into four thirty two, six into nine fifty four, सीधा सीधा, ठीक है। और एग्जाम में भी देखिए तो दिखते ही पेन चलाओ, इस तरीके से रिलेशन लिखो। अब कॉमन है तुरंत दिख जाएगा, कॉमन नहीं है तो क्या क्या करना है एग्जाम हॉल के अंदर, इनका योगफल लिखो, इनका अंतर लिखो, इनका गुणा लिखो, इनका वर्ग लिखो, इनका क्यूब लिखो, और फिर इनके जितने भी कॉम्बिनेशन हैं इनसे बनने वाले, उनसे देख करके पता लगाओ कि 32 कैसे आ सकता है। अब यहां तो दिख गया साफ गुणा से आ रहा है, कई बार साफ नहीं दिखेगा भाई, गुणा के पास की संख्या होगी, योगफल से आ रहा होगा, अंतर से आ रहा होगा, स्क्वायर से आ रहा होगा, क्यूब से आ रहा होगा, वो सब आपको दिखने लगेगा कब, जब आप पेन और दिमाग दोनों चलाओगे। चलिए देखें, अब यहाँ बारह इंटू नौ एक सौ आठ होता है, तेरह इंटू चार हमारे पास बासठ नहीं होता, आठ इंटू सत्रह एटी नाइन नहीं होता, सात इंटू ग्यारह सेवेंटी सेवन होता है। तो रिलेशन है कि ए बी सी अगर कोई सेट है तो यहां पैटर्न लगा है A into C equal to B. ये कॉमन सा पैटर्न है, हजारों बार एग्जाम्स के अंदर ये आ चुका है, हर एक एसएससी रेलवे और डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के अंदर ये पूछा जा चुका है, बहुत कॉमन तर्क। आ गया, नेक्स्ट देखो, तो 36, 75, 42, 87 हमारे पास में है, ठीक है। तो अब देखो यहां दो संख्याओं में आपस में रिलेशन है, कैसे रिलेशन होगा, दो ही संख्याएं हैं तो या तो अंतर का रिलेशन होगा या मल्टीपल का रिलेशन होगा, स्क्वायर क्यूब भी हो सकता है। चलो अंतर देखा जाए तो सर यहां पे 39 का अंतर है, और देखो सर दुगना करके और 3 जोड़ दिया, इधर देखो ये दुगने के आसपास का लग रहा है, दुगना प्लस 3, ये मिल गया पैटर्न, ये लो। तो पैटर्न है संख्या और संख्या का दुगना प्लस 3, ये पैटर्न हमारे पास लगा है, ठीक है। बहुत यूजुअल पैटर्न है ये, संख्या का मल्टीपल लेके कुछ जोड़ दिया या घटा दिया, और सैकड़ों बार, सैकड़ों नहीं आप ये कह सकते हो हजारों बार अलग अलग एग्जाम्स के अंदर पूछे जा चुके हैं ये पैटर्न्स, ठीक है।
जो भी स्टूडेंट मेरे डिफरेंट प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स के जो पेपर हैं इनको रेगुलर करेगा वो बहुत बेनिफिट होगा। आप एग्जाम की टेंशन मत करो, आप प्रैक्टिस पे ध्यान दो। आज का कंपटीशन प्रैक्टिस मांगता है, सवाल देखते ही सेकंड्स के अंदर आपका अप्रोच आंसर निकलना चाहिए। ऐसा कब होगा? जब आप मल्टीपल टाइम प्रैक्टिस करते हो, एग्जाम तक प्रैक्टिस को बरकरार रखते हो, तभी ऐसा होता है। ठीक है, तो अब देखो 36 से 75, 42 से 87 हमारे पास में यहां पर हुआ है, तो कौन से विकल्प के अंदर हमारे पास में ये हो जाता है ऐसा कि दुगना बहत्तर प्लस पाँच है, इधर दुगना 90 कितना हो जाएगा सिक्स प्लस चार है, इधर पैंतालीस दूनी नब्बे प्लस का तीन है, सी हमारे पास करेक्ट आंसर है, इंटू टू प्लस थ्री इसमें हुआ है। आ गया। नेक्स्ट देखें तो फिर से हमारे पास में पूरी पूरी संख्या पे ऑपरेशन लगाना है और इसने कहा है कि आपको उसी तर्क से जिस तर्क से पाँच सड़सठ से संबंधित है और सेवन नाइन्टी थ्री से संबंधित है, इलेवन का रिलेशन किससे होगा। तो चलिए देखें, ये देखो लैंग्वेज के रूप में दे रखा है, कई बार एनालॉजी लगा के सीधा सीधा सादृश्यता के रूप में आपसे डिनोट करके पूछ लिया जाता है। फाइव से सिक्सटी सेवन सर पाँच का वर्ग करो पच्चीस है, पाँच का घन करो एक सौ पच्चीस है, पाँच के वर्ग से तो बड़ा है, सात का वर्ग करो फोर्टी नाइन है, ठीक है, इधर हमारे पास में घन करोगे थ्री फोर्टी थ्री, घन से तो छोटा है। कैसे आ सकता है कि सर वर्ग के तो दुगने से भी बड़ा है, इससे देखोगे तो पच्चीस दूनी पचास प्लस सत्रह है, यहां से देखोगे फोर्टी नाइन का दुगना नाइन्टी एट है, दुगना माइनस पाँच, तो ये रिलेशन तो हमारे पास में नहीं है। मल्टीप्लिकेशन की बात करूँ तो सर बारह पंजे साठ और तेरह गुना है, तेरह पंजे पैंसठ प्लस का दो, थर्टीन टाइम तो दिख रहा है, इधर देखो जाए तो तेरह सत्ते इक्यानवे प्लस का दो, ये लो। कॉमन सा मल्टीप्लिकेशन का लॉजिक है, मल्टीप्लिकेशन स्क्वायर क्यूब ये आपके दिमाग में आने चाहिए, लिखोगे तुरंत लॉजिक पकड़ोगे, यहां से सोचोगे तो सोचते सोचते समय ज्यादा लगता है, तो पेन और दिमाग साथ चलाओ। पैटर्न क्या लगा है कि सर संख्या है हमारे पास में, तो यहां रिलेशन है थर्टीन एन प्लस टू, ये हमारे पास में यहां पर चला है। ठीक है, कौन से विकल्प के अंदर ये हमारे पास में हो जाता है कि सर ऐसा हमको दे रखा है थर्टीन एन प्लस का दो हमारे पास में, कौन से विकल्प में दिया गया है? <clears throat> ठीक है, तो तेरह एन प्लस दो करना है तो ग्यारह का तेरह गुना प्लस दो, तो तेरह गुना हो जाएगा वन फोर्टी टू, दो जोड़ोगे वन फोर्टी फाइव। कौन से विकल्प में है? ए विकल्प में आपको दे रखा है, ए हमारे पास करेक्ट आंसर यहां पर होगा। आ गया। नेक्स्ट देखो two eight thirty two five twenty eighty, उस विकल्प का चयन करें जिसमें संख्याएं वही संबंध साझा करती हैं जो दिए गए संख्या त्रिक द्वारा साझा किया जाता है। दो आठ बत्तीस पांच बीस अस्सी ये हमारे पास में है। ठीक है, तो अब देखो।
तो देखिए क्या रिलेशन है कि सर दो से आठ आया है, चार गुना दिखा हमें, यहां भी चार गुना दिख रहा है, रेस्पेक्टिव लिख दोगे ऊपर नीचे इस तरीके से साफ दिखेगा। आठ का भी चार गुना है, बीस का भी चार गुना ये हमारे पास में हो जाता है, फोर टाइम फोर टाइम चला है हमारे पास में, ठीक है। तो इधर देखो ये चार गुना यहाँ हो रहा है, इधर तीन गुना है, ये लॉजिक नहीं है। इधर पाँच गुना है, इधर चार गुना है, यहाँ नहीं है। इधर हमारे पास सर दुगना है, इधर हमारे पास में डेढ़ गुना है, ये नहीं है। तीन चौके बारह, बारह चौके अड़तालीस, डी करेक्ट है। तो एक त्रिक हमको दे रखा है और इस त्रिक में लॉजिक है कि एबीसी इस तरीके से हैं, तो कुल मिला के रिलेशन है x यहाँ है तो यहाँ फोर एक्स है और यहाँ सिक्सटीन एक्स है, एक तरीके से ये पैटर्न चला है। अगेन बहुत ही कॉमन पैटर्न में से एक पैटर्न है, एग्जाम्स के अंदर कई बार आ चुका है। आ गया नेक्स्ट देखो, तो यहां हमारे पास एक निश्चित तर्क का पालन करते हुए ग्यारह सतहत्तर से संबंधित है, उसी तर्क का अनुसरण करते हुए सोलह एक सौ बारह से संबंधित है, उसी तर्क का अनुसरण करते हुए इक्कीस निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, ठीक है। तो देखो यहां हमारे पास सर इलेवन का रिलेशन सेवेंटी सेवन के साथ में है, सोलह का रिलेशन वन वन टू के साथ में है, तो ट्वेंटी वन का रिलेशन किसके साथ में होगा? तो ये देखो कि सर यहां सात गुना दिखा है, सोलह से देखो कि सर ये हमारे पास सात गुना ही है, बहुत कॉमन सा लॉजिक। वन फोर्टी सेवन, तो ये हमारे पास में बी विकल्प के अंदर दे रखा है। एज it is क्या लॉजिक लगा कि कोई भी संख्या है, रिलेशन दे दिया उसके एग्जैक्ट मल्टीपल के साथ में, अगर आप पहाड़े भी याद करते हो, आपको टेबल्स याद हैं, तो आप तुरंत इस चीज को पकड़ सकते थे, ठीक है। तो ये आंसर हुआ। आगे आओ नेक्स्ट देखो, ये हमारे पास में Balram sir reasoning mobile application है। मोबाइल एप्लीकेशन पे आप लोगों के लिए सारे के सारे पेड बैचेस इस पे अवेलेबल हैं। अगर आप चाहते हो कि आपके कॉन्सेप्ट इस लेवल पे तैयार हो कि कुछ सेकंड के अंदर आप आंसर कर सकें, तो इतने बेहतरीन बैचेस आपके लिए यहाँ पर अवेलेबल हैं, ठीक है। और अभी आप लोगों के लिए जो है ऑफर भी बहुत अच्छे यहाँ पर रनिंग है, बेस्ट ऑफर अभी करंटली रनिंग है, तो आपको उसका फायदा उठाना है, ठीक है। ये आपके लिए यहाँ पर है। इसके साथ ही यहाँ पर आप लोगों के लिए बहुत सारे पीडीएफ्स अवेलेबल हैं जो मॉक टेस्ट के अकॉर्डिंग आपके लिए डिजाइन कर रखे हैं, ठीक है। बैचेस के साथ में टेस्ट सीरीज आपको मिल जाती है, ठीक है। और इसके अलावा वीकली आपको जो है लेटेस्ट पैटर्न के ऊपर बेस्ड ऑन टेस्ट यहां पे दिया जाता है। आ गया है। नेक्स्ट देखो, दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आना चाहिए, क्वेश्चन मार्क के स्थान पर आपके पास क्या आएगा, ठीक है। तो देखो 96, 104, 112, नेक्स्ट हमारे पास में 128 और थ्री सिक्स हमारे पास में है, ठीक है। तो अब आप देखें क्या लॉजिक है। अगर इनके बीच में डिफरेंस लिख देते हैं, थोड़ा थोड़ा कॉमन डिफरेंस हमें दिख रहा है। 96 से 104 हमारे पास में आया है कि सर ये 8 का अंतर है, इधर देखा तो फिर 8 का अंतर है, फिर से 8 का अंतर होगा तो 120 आएगा, फिर 8 का अंतर है, फिर 8 का अंतर है। क्या ही सामान्य सा लॉजिक है। एल जीरो एक समांतर श्रेणी है जो 8 के अंतर से बड़ी है, ये पैटर्न है। और इस तरह के सैकड़ों नहीं हजारों पैटर्न आप लोगों के डिफरेंट मल्टीपल एग्जाम्स में कई बार आ चुके हैं। अगर आप रेगुलरली प्रैक्टिस करते हो हर एक प्रीवियस ईयर के साथ में, तो ये आपके पैटर्न्स फिंगर टिप्स पे होंगे, ये फर्क पड़ता है। और इसलिए मैं बार बार कहता हूं कि डेली 50 क्वेश्चन कम से कम सॉल्व करो। इतने सेशंस मैं करवा चुका हूं, पूरे यूट्यूब पे सबसे ज्यादा क्वेश्चंस मैं करवा चुका हूं। अब इसका बेनिफिट आपको लेना है और ये आपके सिलेक्शन में बहुत ज्यादा कारगर साबित होगा, ठीक है। तो देखिए आंसर हमारे पास में हुआ 120, सी विकल्प में आपको दे रखा है। आगे नेक्स्ट देखें 743, 648, 553 घटता हुआ जा रहा है हमारे पास में डिफरेंस, ठीक है। तो देखो <clears throat> यहां से देखो कि सर कितने का अंतर है, 643 होता 100 का अंतर होता, 5 ज्यादा है, 95 का अंतर है। यहां से आगे अगर हम लोग देखते हैं 648 है, 553 है हमारे पास में, फिर से 95 कम हो रहा है एक तरीके से। फिर से देखा जाए तो सर ये 5 बढ़ गया, 95 हमारे पास में है, फिर 5 बढ़ गया, 95 है, तो आप इसको 5 ही बढ़ा दो, 2 और 68। तो कौन से विकल्प में है, डी विकल्प में। बड़ी संख्या घटा दी लेकिन लगाया तो वही समांतर श्रेणी लगा रखी है, समान अंतर से घटने वाली श्रेणी, बिल्कुल ही तंग नहीं किया इसने सवालों में। नालायकों ने इतने आसान पेपर पूछे, ठीक है, ये हमारे पास में होगा। जेई के इतिहास में इतने आसान क्वेश्चन कम ही बार पूछे गए हैं, ठीक है। स्कोर डेफिनेटली ऊपर जाएगा, कट ऑफ डेफिनेटली ऊपर जाने वाली है। आ गया हो नेक्स्ट देखो 225, 200, 183, 174, क्वेश्चन मार्क 168 हमारे पास में। तो देखो यहां अगर हम लोग देखें सर अंतर घटता हुआ गया, जैसे इधर देखो कितना घटा, 25 घटा है सर पहले, फिर देखो यहां हमारे पास में 17 घट रहा है, फिर से देखा जाए यहां हमारे पास में सर 9 घट रहा है, फिर से देखो क्या होगा हमारे पास नेक्स्ट, इन दोनों में तो मिला के ही अंतर हमारे पास में 6 का है। 25 और 17 आप देखो इनके बीच में 8 का अंतर है, इनके बीच में भी 8 का अंतर है। अगर फिर से 8 का अंतर हमारे पास में होगा, ठीक है, तो देखो आ, फिर से 8 का अंतर होगा, माइनस का 1 होगा, तो ये हमारे पास में होना चाहिए माइनस पच्चीस माइनस सत्रह, और फिर से देखा जाए तो माइनस का 9 है, ठीक है। और नेक्स्ट देखो यहाँ फिर से हमारे पास में देखें माइनस का 1 होना चाहिए, क्योंकि प्लस का 8 प्लस का 8 चल रहा है हमारे पास में, ठीक है। माइनस का 1 होगा, 173 हमारे पास में हो जाता है, ठीक है। इस तरीके से चल सकता है, ये डिफरेंस हमारे पास में यहाँ पर हो सकता है, बिल्कुल ऐसा कहा जा सकता है, ठीक है।
तो देखो यहाँ मैं लिख देता हूँ इसको, ये दो सौ one eight three one seven four, next हमारे पास में वन सिक्सटी एट। और नेक्स्ट टर्म आप लोगों से पूछी गई है कि क्या टर्म आपके पास में यहाँ पर होगी। ठीक, डिफरेंस अभी हमने देखा है सर, यहाँ तो 25 घटा है, इधर 17 घटा है, इधर हमारे पास में आ, कितना 6 और 3 9 घटा है, यहाँ कितना घटेगा हमारे पास में माइनस होता हुआ चला है। ठीक है, 25 79 अगर देखें 8 8 का अंतर हमारे पास में माइनस का एक यहाँ होना चाहिए 173। ठीक है, इसी हिसाब से यहाँ प्लस का 7 हो जाना चाहिए था 180, लेकिन इससे कुछ डिफरेंट जो है वो लॉजिक हमारे पास में चला है। ठीक है, इससे डिफरेंट ही कुछ हमारे पास में यहाँ पर आया है। ठीक, किस तरीके से इसको हम रिलेट कर सकते हैं। ठीक है, 173 ही इसके अंदर एक फिटिंग लॉजिक हमारे पास में यहाँ पर दिख सकता है, इसके अलावा तो और कोई सूटेबल लॉजिक यहाँ पे नहीं हो सकता। इधर टोटल अंतर है 6 का, ठीक है, 6 हमारे पास में ये कम हुआ है, तो 6 कम हो रहा है तो किस तरीके से इसको देखें। ठीक है, यहाँ देखो ये प्लस का हमारे पास माइनस पच्चीस था, तो एक तरीके से प्लस का 8 इनके बीच में अंतर है, ये प्लस का 8 है, 9 और 8 17। ठीक है, यहाँ अगर 6 हमें लाना है, दोनों जगह प्लस का 8 था तो ये प्लस का 3 और प्लस का 3 हो सकता है। ठीक है, ऐसा है तो इधर माइनस का 6 होगा, इधर माइनस का 3 होगा सर। और अगर ऐसा है तो ये भी ट्राई कर लेते हैं हम लोग भैया। ठीक है, कि माइनस का 6 होगा तो ये 1 और कितना हो जाएगा, माइनस सिक्स होने पर 68 है, और फिर इसमें प्लस थ्री होगा, माइनस थ्री होने पर 168 से छोटा होना चाहिए। ठीक है, इस तरीके से चले या तो हमारे पास में, या देखो ये 8 की जगह अगर प्लस का 4 या प्लस का 4 इस जगह पे होता, ठीक है, तो उस कंडीशन में माइनस का 5 इस तरफ हो जाता और माइनस का 1 इधर हो जाता, ये भी लग सकता है। माइनस पाँच होगा तो 169 और इधर माइनस का 1, ये लॉजिक इन्होंने लगाया है। ठीक है, ये थोड़ा क्या थोड़ा हटके था, अलग था लीग से। ठीक है, क्योंकि एक समानता इसने फॉलो नहीं करी और छोड़ा ऐसी जगह पे है कि आपको सोचने पे मजबूर किया है। तो इस सवाल में वास्तव में इन्होंने मेहनत करी कि बच्चा जो है वो एक लेवल पे कंफ्यूज हो। ठीक है, और ऐसा सवाल पहले भी एक आधी बारी पूछा जा चुका है अलग अलग एग्जाम्स में, जैसे सीजीएल सीएचएसएल में पूछा जा चुका है, रेलवे में एक आध एग्जाम्स में, एनटीपीसी में एक बार पूछा जा चुका है, उस तरह का पैटर्न है। मार्क कर लो यार इसको, स्टार लगा लो आप। ठीक है, आगे आओ, अगला देखें। निम्नलिखित समीकरण में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा यदि प्लस और माइनस को आपस में बदल दिया जाए, गुणा और माइनस को बदल दिया जाए। ऐसा सवाल जिसके अंदर इंटरचेंज करना हो, चिन्हों को बदलना हो, आप सवाल देखते ही संख्या लिख लो केवल। ठीक है, जैसे ही आपको स्क्रीन पे क्वेश्चन लिखा, संख्याओं को इस तरीके से लिख लो। अब चिन्हों को बदलो, माइनस है पहले तो माइनस की जगह प्लस करना है, आगे देखो भाग है, भाग की जगह गुणा करना है, और प्लस की जगह माइनस करना है, गुणा की जगह भाग करना है। ये चेंज करते ही आपको केवल यहाँ पे बोर्ड मास नियम का पालन करते हुए आंसर निकालना है। चलिए देखिए, आ गया आठ, बारह आठ छियानवे, छियानवे चार सौ, सौ माइनस आठ नाइन्टी टू। कौन से विकल्प में है? ए विकल्प में आपको दे रखा है, ए आपके पास करेक्ट आंसर यहां पर होगा। आ गया। नेक्स्ट देखो, ये देखो यहां हमारे पास में निम्नलिखित समीकरण में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा यदि प्लस और माइनस को आपस में बदल दिया जाए, गुणा और भाग को आपस में बदल दिया जाए। ठीक है, तो आप देखो यहां हमारे पास में thirty one, fourteen, twenty eight, seven, thirteen ये है। अब इनके बीच के चिन्ह बदलने हैं। इसने कहा प्लस और माइनस को बदलो, तो यहाँ प्लस था माइनस आ जाएगा, यहाँ माइनस है प्लस आ जाएगा, गुणा और भाग को बदलो, यहाँ भाग आ जाएगा, इधर गुणा। अब ये हमको बोर्ड मास इसमें लगाना है और हमेशा सरलीकरण बोर्ड मास से ही होता है। Reasoning के अंदर बस ये डायरेक्शन एक्स्ट्रा ऐड हो जाती है कि भैया क्या इंटरचेंज है या चिन्ह बदलने हैं या संख्या बदलनी है या फिर कोई और पर्टिकुलर ऑर्डर लगाना है। ठीक है, तो अब देखो यहाँ हमारे पास चार हुआ, तेरह गुणा चार हमारे पास में बावन यहाँ पर हो गया, प्लस यहाँ अगर देखा जाए तो हमारे पास सेवनटीन है, कितना आ जाएगा सर सिक्सटी नाइन हमारे पास में होगा। कौन से विकल्प में है? सी विकल्प में आपको दे रखा है, सी आपके पास करेक्ट आंसर होगा। आ गया। नेक्स्ट देखो, ए का अर्थ है प्लस, बी का अर्थ है माइनस, सी का अर्थ है गुणा, डी का अर्थ है भाग। निम्नलिखित समीकरण में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? ठीक है, देखो थर्टी फाइव, फोर, सेवन, टेन, टू हमारे पास यहां पर है। अब इसने कहा है कि चिन्ह बदलने हैं, जो लेटर है, लेटर हमने नहीं लिखा क्योंकि चिन्ह बदलना है, ए की जगह लिखो प्लस, तो ए था हमारे पास में यहां पर लिख दिया प्लस। आगे देखो कि सर बी की जगह माइनस, बी इधर है, ये लो माइनस। आगे देखो सी की जगह हमें लिखना है गुणा, तो सी था इधर, ये लिख दिया गुणा। आगे देखो डी की जगह हम लिखना है भाग, तो ये लीजिए भाग हमारे पास में हुआ। थर्टी फाइव इंटू फोर में सात का भाग देना है, चार में तो नहीं जाएगा लेकिन पैंतीस में जाएगा। कितनी बार जाएगा? चार, आ, पांच बार, सात पंजे पैंतीस, तो ये हो गया बीस माइनस दस प्लस दो। ठीक है, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व हमारे पास करेक्ट आंसर बनेगा। केवल बोर्ड मास का ध्यान रखो, उससे ज्यादा सवालों ने परेशानी नहीं किया था बिल्कुल। आ गया। नेक्स्ट देखो, तो eighty two, fifty two, sixteen, thirteen, four हमारे पास में यहां पर है। ठीक है, तो देखो बयासी, बावन, ट्वेंटी सिक्स, थर्टीन और फोर हमारे पास में यहाँ पर है। तो इसमें आप देखो कि सर हमारे पास में इंटरचेंज लगाना है, लगा देंगे। प्लस और माइनस को आपस में बदला जाए, माइनस इधर है सर, ठीक है, प्लस इस तरफ हो जाएगा, गुणा और भाग को बदलेंगे, गुणा इस तरफ आ जाएगा सर, भाग इस तरफ, तो ये गया दो बार, बावन दूनी हमारे पास एक सौ चार, माइनस का, तो eighty two minus one zero four plus four है हमारे पास में, तो कितना आ जाएगा माइनस अट्ठारह हमारे पास होगा।
फिर से बोर्ड मास का ध्यान रखो, कभी गलती आपसे इन क्वेश्चंस में नहीं होने वाली है। आगे बढ़े, नेक्स्ट देखो, ये हमारे पास में Balram Sir Reasoning जो है वो टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम पे आप लोगों के लिए सारे पीडीएफ्स अवेलेबल हैं, ठीक है। आगे नेक्स्ट देखें, संतोष अपने घर से चलना शुरू करता है, पांच किलोमीटर पूरब की ओर गाड़ी चलाता है, ठीक है। तो देखो संतोष घर से चलता है, पांच किलोमीटर पूरब की ओर गाड़ी चलाता है, ठीक है। फिर वह दाएं मुड़ता है, आठ किलोमीटर चलाता है, ठीक है। बाएं मुड़ता है, तीन किलोमीटर चलाता है, ठीक है। फिर वह दाएं मुड़ता है, पांच किलोमीटर चलाता है, फिर बाएं मुड़ता है और अपने कार्यालय तक पहुंचने के लिए तीन किलोमीटर चलता है। उसके घर के संदर्भ में कार्यालय किस दिशा में है? ठीक है, यहां कार्यालय पहुंचा है, ये इसका ऑफिस है, एक तरीके से वर्क प्लेस है, और ये होम था, ठीक है। तो पूछा है घर के संदर्भ में कार्यालय किस दिशा है, तो घर के संदर्भ लेना है तो घर से दिशाएं देखो, इधर साउथ होगा, इधर हमारे पास में वेस्ट, ठीक है, ईस्ट इधर होगा, सॉरी वेस्ट इस तरफ, नॉर्थ इस तरफ। तो ये पूछा है साउथ ईस्ट दिशा होगी हमारे पास में कि सर साउथ ईस्ट में होगा, दक्षिण पूरब दिशा में होगा। प्रत्येक टर्न बायां हो या दायां हो ये लिख के दे देता है, लिख के नहीं भी देगा तो भी आपको 90 डिग्री ही घुमाना होता है, अनलेस और अंटिल ये बोल दे कि भैया 45 डिग्री पे बाईं ओर घूमना है या 40 डिग्री पे दाईं ओर घूमना है, ठीक है। आ गया, अगला देखें, कीर्ति बिंदु ए से प्रारंभ करती है, पूरब की ओर एक किलोमीटर चलती है, फिर वह दाएं मुड़ती है, दो किलोमीटर चलती है, ठीक है। देखो कीर्ति बिंदु ए से प्रारंभ करती है और पूरब की ओर हमारे पास में एक किलोमीटर चलती है, फिर वह दाएं मुड़ती है, दो किलोमीटर चलती है, ये लो भैया दो किलोमीटर चला दिया। फिर बाईं ओर मुड़ती है, तीन किलोमीटर चलती है, ये लीजिए तीन किलोमीटर चला दिया। आ, फिर दाईं ओर मुड़ती है, चार चलती है, स्टेप बाय स्टेप चल रही है। फिर बाईं ओर मुड़ती है और पाँच किलोमीटर चलती है, लो पाँच हो गया। अंत में आ, फिर बाईं ओर मुड़ती है, पाँच किलोमीटर चलती है, ठीक है। अंतिम बाईं ओर मुड़ती है और बी तक पहुंचने के लिए छः किलोमीटर चलती है। अब ये छः वापस से चल रही है तो यहां आ गया, ये छः है। ध्यान से देखना इस हाइट पे क्यों लिया, क्योंकि जानबूझ के ऐसे सवाल आप लोगों के हर एग्जाम में बनाते हैं। ये चार है, ये दो है, ये भी तो छह होगा, इधर भी छह है, दोनों एक ही लाइन पर हमारे पास में होंगे, ठीक है। अब देखो बिंदु ए पर फिर से पहुंचने के लिए उसे कितनी दूर और किस दिशा में चलना होगा। तो बिंदु ए पर वापस पहुंचना है, ये ए है और ए से बी पर पहुंची है, ए पर जाना है, इस दिशा में जाना पड़ेगा। दिशाएं यहां से देखो, नॉर्थ ऊपर है, ईस्ट इधर है, वेस्ट इधर, साउथ इधर, तो वेस्ट डायरेक्शन में चलना है इसको। कितना चलना है, पांच इधर, तीन इधर, एक इधर, तो टोटल हो जाएगा यहां पे कि सर एक प्लस तीन प्लस पांच, यानी कि नौ किलोमीटर टूवर्ड्स वेस्ट यहां पे चलना है। कौन से विकल्प में है, ए विकल्प में आपको दिया हुआ है, ठीक है। बहुत कॉमन और ऐसे ही आसान क्वेश्चन आप लोगों से डायरेक्शन और डिस्टेंस में पूछे जाते हैं। सवाल का साइज जरूर देखने में बड़ा होता है, लेकिन घबराना आपको बिल्कुल भी नहीं होता है। आगे बढ़े।
नेक्स्ट देखो, तो L M N D E F G एक गोलाकार मेज के चारों ओर केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं, ठीक है। एफ के बाईं ओर से गिनती करने पर एफ और एन के बीच में केवल तीन व्यक्ति बैठे हैं, एल के बाईं ओर से गिनती करने पर एल और ई के बीच में केवल तीन व्यक्ति बैठे हैं, ठीक है। तो देखो गोलाकार मेज है, इसके चारों ओर बैठे हुए हैं और बोला है कि मुंह करके बैठे हैं केंद्र की ओर। तो चलिए यहां हमारे पास में केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं, ठीक है। ये देखो, ये हमारे पास में यहां आप देखा जाए तो एफ के बाईं ओर से गिनती करने पर एफ और एन के बीच में केवल तीन लोग बैठे हैं। अब अगर छह लोगों में बीच में तीन लोग बैठे हैं, ये हमें दे रखा है कि एफ के बाईं ओर से गिनती करने पर, तो एफ को हमने बिठा दिया, बाईं ओर से गिनती करो, एक दो तीन, तीन लोग बैठे हैं एफ और एन के बीच में, तो एफ और एन तो टिक गए भैया, निश्चित जानकारी थी छह लोगों के लिए। आगे आ जाओ, एल के बाईं ओर से गिनती करने पर एल और ई के बीच में तीन व्यक्ति हैं। एल के बाईं ओर गिनती करेंगे तो एल और ई के बीच में तीन लोग हैं, ठीक है। जी के बाईं ओर से गिनती करने पर जी और डी के बीच में तीन लोग हैं। चलिए बहुत बढ़िया। डी एन के ठीक बाईं ओर बैठा है, डी एन के ठीक बाईं ओर बैठा है, ये निश्चित जानकारी है, ये सॉलिड इंफॉर्मेशन हमारे पास में है। एन के बाईं ओर बैठा है, वो भी ठीक बाईं ओर। आगे देखो, एम ई का निकटतम पड़ोसी नहीं है, एम जो है वो ई का निकटतम पड़ोसी नहीं है, एक नेगेटिव जानकारी और है, ठीक है। तो अब देखो कि सर एन के बाईं ओर डी हमारे पास इस तरफ है, डी अगर इधर है तो ध्यान से देखो डी और जी के बीच में इसने बताया है हमको कि जी के बाईं ओर गिनने पर, जी के बाईं ओर गिनने पर आ, तीन लोग बैठे हैं। जी इधर होगा तो ध्यान से देखना, जी के बाईं ओर गिनो, एक दो तीन और डी बैठ गया, तो जी और डी हमारे पास में टिक गए, ठीक है। अब देखो ई और एल को बिठाना है, ठीक है। तो इसने कहा है कि ई और एल अगर हम बिठाना चाहते हैं के बीच में केवल तीन लोग बैठे हैं, ठीक है। तो ई और एल के बीच में तीन लोग हमारे पास में यहाँ पर बैठे हैं। ये था एन के बाईं ओर डी है, एन के ठीक बाईं ओर बैठा है, एन के ठीक बाईं ओर हमारे पास में डी बैठा है, ठीक है। L M N D E F G, अच्छा सात लोग हैं ये, ये सात व्यक्ति हैं, हमने छह रख लिए हैं, सातवां और फंसा दो भैया इनके बीच में। चलो हम तो सातवां और फंसा देते हैं, ये लो, ये हमारे पास में हुआ, ठीक है, ये हमारे पास में हुए। अब आप देखो कि सर हमारे पास में यहां पर अगर देखा जाए तो सात व्यक्ति हैं, सातों को अगर हम लोग देखें तो सात लोग बिठा दिए। अब देखो <clears throat> यहां इसने बोला था हमारे पास में क्या बोला था कि एन, मान लो एन हमने बिठा लिया यहां पे, ये एन हमारे पास में है, ठीक है। और एन के लिए इसने बोला था शुरुआत में कि एफ और एन के बीच में तीन लोग बैठे हैं एफ के बाईं ओर गिनने पर, ठीक है। तो एफ इधर हो गया, एफ के बाईं ओर गिनो एक दो तीन और एन हमारे पास में हो गया, तीन तीन छः फिर से छः है, ये लो सातवां, ठीक है, सात लोग हो गए। एफ और एन बैठ गए। अब फटाफट से देखो इसने बताया एन के बाईं ओर डी है, ये डी हमारे पास में बैठा। डी अगर इस तरफ है तो हम कह सकते हैं कि सर जी और डी के बीच में तीन लोग हमारे पास में, जी के बाईं ओर अगर देखा जाए तो जी के बाईं ओर देखेंगे एक दो तीन और ये डी बैठ गया, तो जी और डी को भी बिठा दिया। ई और एल को हम बिठाना चाहते हैं तो एल इधर है, एल के बाईं ओर एक दो तीन और ई इस तरफ बैठेगा। ये सब लोगों की व्यवस्था हुई। एक व्यक्ति हमारे पास में बचा है, वो कौन सा है? ध्यान से देखो, L M N, L M N, तो एम हमारे पास नहीं बैठा, ठीक है, एम यहां बैठ गया। एम के दाएं से तीसरे स्थान पर कौन बैठा है? एम के दाएं से तीसरा, एम का दायां एक दो तीन, एल यहां पे बैठा हुआ है, तीसरे स्थान पर कौन बैठा है? एम ई का निकटतम पड़ोसी नहीं है। अच्छा एक और चीज इसने बोली, बहुत बढ़िया, ये नेगेटिव कंडीशन का और ध्यान देना है, एम ई का पड़ोसी नहीं है, इसका मतलब क्या हुआ कि यहां सर ये व्यवस्था हम नहीं रख सकते। क्यों नहीं रख सकते? ध्यान से देखो, एम ई का निकटतम पड़ोसी नहीं है। क्या कहा इसने? एम ई का निकटतम पड़ोसी नहीं है, इसका मतलब यह हुआ हमारे पास में कि इस व्यवस्था को दूसरे तरीके से अरेंज करो, ई और एल ऐसे नहीं बैठ सकते हमारे पास में, ठीक है, एम और ई इस तरीके से नहीं बैठ सकते। तो एम और ई को और कैसे बैठाया जा सकता है कि सर हमारे पास में एल इधर हो, ठीक है, एल इधर हो और एल के बाईं और हमारे पास में तीन लोग छोड़ के ई इधर बैठे। इस व्यवस्था में एम इधर आ जाएगा, एम और ई पड़ोसी नहीं होंगे। ये कंडीशन यहां नेगेटिव दी गई थी, दो संभावनाएं बन रही थी, ये क्लियर कर रहा है आपके पास में, ठीक है। अच्छा सवाल ये रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से। अब देखो एम के दाएं से तीसरा कौन है? एम का दायां तीसरा हमारे पास में एक दो और तीन, ये हमारे पास में एफ यहां पे होगा, कौन से विकल्प में? बी विकल्प के अंदर, ठीक है। जब सवाल में जैसे नेगेटिव जानकारी बढ़ाता है तो उतना ही क्वेश्चन आपको सोचने पे मजबूर करता है। अब इसमें गोल्डन रूल्स का ध्यान रखो, निश्चित जानकारी पहले व्यवस्थित करो फिर अनिश्चित। आ गया नेक्स्ट देखें, A B C D P Q R एक गोलाकार मेज के चारों ओर केंद्र पर मुंह करके बैठे, ठीक है। तो यहां हमारे पास में सात लोग हो गए, one two three four five six seven हमारे पास में हुए, ठीक है। अब देखो बी के बाईं ओर से गिनती करने पर बी और सी के बीच में डी बैठता है, बी और सी के बीच में डी बैठता है, ठीक है। तो देखो बी के बाईं ओर से गिनती करने पर बी को इधर बिठा दूं, इसके बाईं ओर से गिनती करूं तो हमारे पास बी और सी के बीच में डी बैठता है। ये लो बी और सी, यानी तीनों बैठ गए। निश्चित जानकारी थी जो हमारे पास पहली है, निश्चित जानकारी है। आगे बढ़ो कि सर यहाँ पी डी के दाएं से चौथे स्थान पे है, डी का दायां चौथा, एक दो तीन और चार, पी यहाँ हुआ। आगे देखो आर पी और सी दोनों का निकटतम पड़ोसी है, आर जो है पी और सी का पड़ोसी है, तो पी और सी के बीच में आर बैठ गया, ये लो तीनों बैठ के। आगे देखो क्यू पी का निकटतम पड़ोसी नहीं है, नेगेटिव कंडीशन लास्ट में ही काम आती है। क्यू पी का पड़ोसी नहीं है तो क्यू यहां बैठेगा क्योंकि क्यू इस जगह नहीं आ सकता। अब एक व्यक्ति बचा है हमारे पास में ए बी सी, ठीक है, तो ए बच गया था, ए यहां बैठ गया। पूछा है ए के बाईं ओर गिनती करने पर, ए के बाईं ओर गिनती करेंगे हम लोग तो ए का बायां इस तरफ होगा। डी और ए के बीच में कितने लोग हैं, डी इधर हुआ तो ए और डी के बीच में दो लोग हैं हमारे पास, कौन से विकल्प में है, बी विकल्प में, ठीक है। दो शर्तें बन सकती थी यहाँ पे, हमेशा ध्यान रखनी होती है आपको। एक तो ए के बाईं तरफ गिनती की जाए और एक ए के दाईं तरफ से गिनती की जाए, ये दो कंडीशंस हमारे पास में बन पाती हैं, ठीक है। तो ये आंसर हुआ। आगे आओ नेक्स्ट देखें, पांच दोस्तों के समूह में प्रत्येक की अलग अलग उम्र है। पांच दोस्तों का समूह है, प्रत्येक की अलग अलग उम्र है, ठीक है। एक दो तीन चार पांच हमारे पास में। ठीक। अब देखो सोनी रमेश से छोटी है, रमेश से छोटी है हमारे पास में सोनी। आगे देखो मोहन चांद से छोटा है, मोहन जो है वो चांद से छोटा है। चांद से केवल दो व्यक्ति बड़े हैं, चांद से केवल दो लोग बड़े हैं, चांद इधर आ गया फिर हमारे पास में, इससे केवल दो लोग बड़े हैं, ठीक है। आगे देखो सीता मोहन से छोटी है, सीता मोहन से छोटी है। ध्यान से देखना, चांद से छोटा मोहन, मोहन से छोटी सीता, यानी कि दोनों इधर ही आएंगे कि सर मोहन इधर और सीता इधर, सी के नीचे ही होंगे। रमेश और सोनी को अब होना पड़ेगा ऊपर के दो स्थानों पर। तो शॉर्ट रूप में जानकारियों को लिखो शॉर्ट फॉर्म में और फिर एक साथ व्यवस्थित करो एंड में। सवाल को एक ही बार पढ़ना है टाइम बचाने के लिए। अब देखो समूह में दूसरा सबसे छोटा कौन सा है, दूसरा सबसे छोटा यानी कि छोटों में नीचे से दूसरे नंबर पे जो होगा एम हमारे पास में है मोहन, करेक्ट आंसर यहां पर बनेगा। दूसरा सबसे छोटा यानी कि छोटी तरफ से दूसरे स्थान पर, दूसरा सबसे बड़ा यानी कि बड़ी तरफ से सबसे स्थान पर। हमने बड़ों को ऊपर लिखा है और हमने छोटों को नीचे लिखा है, ठीक है। आगे आओ, अगला देखें, दिए गए कथन और निष्कर्षों को ध्यानपूर्वक पढ़ें, यह मानते हुए कथनों में दी गई जानकारी सत्य है, भले ही वे सामान्यतः ज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत होती हो। निर्णय लेकर दिए गए निष्कर्षों में से कौन सा निष्कर्ष कथनों का तार्किक रूप से अनुसरण करता है। ठीक है, तो देखो <clears throat> यहां हमारे पास में सिलॉग जो है वह आप लोगों से पूछा गया है। ठीक है, अब ध्यान से सुनना, किलर आर्ग्यूमेंट क्या है सर? किलर आर्ग्यूमेंट, तो किलर आर्ग्यूमेंट बड़ी जबरदस्त सी बला है जो न्याय निगमन का सबसे लेटेस्ट और मेरे द्वारा दिया गया फास्टेस्ट अप्रोच आप लोगों के लिए। सवाल को देख करके माथे पे टिक कर देते हैं उसके क्या होने वाला है। देखो अगर सम के संबंध है तो निष्कर्ष भी सम का ही आएगा, कुछ का ही आएगा अगर कुछ के रिलेशन है तो। ठीक है, कुछ के ही पूछे हैं इसने। अब कुछ का कौन सा आएगा कि सर दोनों पॉजिटिव हैं तो एक आर्ग्यूमेंट तो ये कि नेगेटिव निष्कर्ष नहीं निकल सकता। अब ये आर्ग्यूमेंट पता था तो केवल सवाल देखते ही काट देते इसको। दूसरा, कुछ से कुछ के निष्कर्ष ही निकलते हैं, कौन से वाले? इसका उल्टा सही होगा, इसका उल्टा सही होगा, बाकी सारे गलत होंगे। ये है किलर आर्ग्यूमेंट। ठीक है, दो निष्कर्ष पूछें, ये पचास पूछता ना तो उसका भी आंसर दे दिया मैंने आपको। ऑल के संबंध पूछेगा सारे गलत होंगे, नो के संबंध पूछेगा सारे गलत होंगे, सम के संबंध पूछेगा इन दोनों का उल्टा सही होगा, बाकी सारे गलत होंगे। बताओ, दो पूछे हैं इसने, कितने पूछना चाहता है पूछ ले। किलर आर्ग्यूमेंट से एक बार में साफ है। किलर आर्ग्यूमेंट के ऊपर अलग से स्पेसिफिक सेशन भी आपका यूट्यूब पर अवेलेबल है, टॉपिक वाइज के अंदर जरूर आपको देखना चाहिए। ठीक है, अब देखो सम सीलिंग्स आर ब्लू, कुछ छतें नीली हैं, तो यहां देखो सीलिंग और ब्लू में तो रिलेशन ही नहीं है सर, ना तो इसका उल्टा दे रखा है ना इसका उल्टा दे रखा है, यानी ये तो गलत हो जाएगा। तो यहां हम कहेंगे कि सर भैया हमारे पास में neither conclusion first nor second follows, ना तो पहला फॉलो करता है ना ही दूसरा यहां फॉलो करेगा। आ गया। अगला देखें, दिए गए कथनों और निष्कर्षों को ध्यानपूर्वक पढ़ें। कथन को सत्य मानना होता है, कथन में कह दिया भैया सारे गधे घोड़े हैं तो हैं जब तक आंसर नहीं आ रहा। आगे आ जाओ, देखें यहां तीन ऑल के संबंध दे रखे हैं और यहां दे दिया एट लीस्ट शब्द। अच्छा, एट लीस्ट का मतलब भी कुछ ही है, इंडिकेटिव, कभी कंफ्यूज मत होना आप लोग। यहां संबंध है हमारे पास तीनों ऑल के, इनका रिलेशन बनाओ। समय बचाने के लिए काइट को के लिखूंगा, रॉक को आर लिखूंगा, इसको आर, इसको एल, इसको एल, इसको पी। ये चीज टाइम बचाती है। अब आप अंग्रेजी माध्यम, हिंदी माध्यम या और कोई माध्यम हो, आपको भी टाइम बचाने के लिए ये चीज करनी है। देखिए सभी के आर हैं, ये लीजिए सारे के सारे के आर हैं, सभी आर एल हैं, ये लीजिए सारे के सारे आर एल हैं, सभी एल पी हैं, ये लीजिए सारे के सारे एल पी हैं। अब आप देखो कि सर यहां हमारे पास ये वाला क्षेत्र सभी के अंदर है, तो किलर आर्ग्यूमेंट यहां है, ध्यान से सुनना, अभी केवल डायग्राम बनाया जो हर कोई बना सकता है तुरंत। किलर आर्ग्यूमेंट क्या हुआ कि अगर हमारे पास कोई क्षेत्र सब में कॉमन है तो उन सब के बीच में कुछ वाले सारे संबंध सही होंगे, कुछ वाले अब जितने संबंध बन सकते हैं सारे सही होंगे, ठीक है, और कम से कम बारह तो बन ही सकते हैं, और मैं एक बार में बोल सकता हूं वो बारह के बारह सही होंगे। सवाल भले ही कम पूछ रहा है, कल को ज्यादा भी पूछ सकता है, ठीक है, लेकिन हम एक बार में कह सकते हैं कि सारे के सारे ये सम वाले रिलेशन सही होंगे, ठीक है। अब ऑल का भी है, सभी आर पी है तो पूरा आर जो है वो पी में है, ये रिलेशन भी होगा, ठीक है। दोनों के दोनों हमारे पास में यहां पर निष्कर्ष फॉलो करेंगे। आगे आओ, अगला देखें, ये हमारे पास में Balram sir reasoning YouTube channel है, इसको आप सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपकी हर एक एग्जाम एसएससी रेलवे के कोई भी एग्जामिनेशंस आपके पास में है या आपके पास में यूपी के एग्जामिनेशंस हैं, इनके बहुत सारे यूजफुल प्रीवियस ईयर के वीडियोस मैंने आपके लिए लेकर के आ चुका हूं। जितनों की बुक्स तक नहीं आती, जितने क्वेश्चंस आपको किसी प्लेटफॉर्म पर नहीं मिलते, सबसे ज्यादा प्रश्न आप लोगों के लिए प्रैक्टिस के लिए यहां अवेलेबल है। प्रैक्टिस ही आपके सिलेक्शन की चाबी है, ठीक है। तो ये आपको मिल जाता है Balram sir reasoning YouTube channel के ऊपर, इसको आपको सब्सक्राइब कर लेना है। और इसके साथ ही जो हमारे पास में टेलीग्राम है, टेलीग्राम पे आप लोगों के लिए पीडीएफ अवेलेबल है, ठीक है। तो पीडीएफ आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हो, एप्लीकेशन के ऊपर पीडीएफ अवेलेबल है आप लोगों को, ठीक है। इसके साथ ही आपको व्हाट्सएप जो है, व्हाट्सएप के ऊपर भी फॉलो करना है। व्हाट्सएप पे आपको double nine eight three double four double five four one इस नंबर पे आपको हाई करके मैसेज करना है, ठीक है। व्हाट्सएप चैनल भी है, ग्रुप भी है, उनको आप ज्वाइन कर सकते हो, जहां पे भी आपको पीडीएफ्स और सारे अपडेट्स और जितने भी वीडियोस हैं उनके लिंक्स आपको मिल जाते हैं, अपडेट्स मिल जाते हैं, ठीक है। आगे नेक्स्ट हमारे पास में उस सही विकल्प का चयन करो जो निम्नलिखित शब्दों की तार्किक और सार्थक क्रम में व्यवस्था को दर्शाता है। तार्किक और सार्थक क्रम में व्यवस्था को दर्शाता है। यहां देखो आयत, षटभुज, नॉन नोनागोन, ट्रायंगल और पेंटागन, सभी अलग अलग भुजाओं के हमारे पास में यहां पर जो है वो क्या हो जाते हैं, बहुभुज हो जाते हैं। जैसे रेक्टेंगल में चार भुजाएं होती हैं, हेक्सागन में छह होती हैं, नोनागन में हमारे पास में नाइन होती है, ट्रायंगल के अंदर तीन है, पेंटागन के अंदर पांच है। अगर इनमें क्रम चाहिए तो कहीं ना कहीं भुजाओं के आधार पर ही क्रम लिया होगा, और तो भैया ऐसा तो है नहीं इनकी शक्ल कोई चाइनीज हो एक दूसरे से मिलती हो, नहीं है, ठीक है। तो अब देखो सबसे कम भुजाएं हैं इसमें ट्रायंगल के अंदर, ट्रायंगल के बाद हमारे पास में रेक्टेंगल, रेक्टेंगल के बाद हमारे पास में यहाँ पर पेंटागन, पेंटागन के बाद में हमारे पास में यहाँ पर हेक्सागन, हेक्सागन के बाद में नोनागन, चार एक पाँच दो तीन। ए विकल्प में आपको दे रखा है। सीधा सीधा आपकी जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग की बहुभुज में भुजाएं कितनी है उन भुजाओं के आधार पर क्रम दे सकते हैं। अच्छा, ये क्रम घटता हुआ या बढ़ता हुआ दोनों हो सकता है। आगे है अगला देखो, यहां हमारे पास में एक पासे के फलकों पर संख्याएं चार, पांच, छह, सात, आठ और नौ अंकित हैं, उसी पासे की दो स्थितियां नीचे दिखाई गई हैं। ठीक है, दिए गए कथनों में से कौन सा अनुसरण करता है, कौन सा कथन अनुसरण करेगा? पहला है फलक नौ और उसके विपरीत फलक का योग तीन है। फलक नौ और उसके विपरीत फलक का योगफल तीन है। तो नौ का आ, फलक वाला जो नौ है हमारे पास में और उसका विपरीत फलक हमारे पास कौन सा होगा, तो इन दोनों में अगर हम लोग देखें तो सर एक भुजा हमारे पास में एक फलक समान है। अब कॉन्सेप्ट ये कहता है आपसे कि सर जो समान है यहां से आप एक ही दिशा में रोटेशन ले लो। ठीक है, तो यहां से देखो आठ के बाद छः आया, इधर आठ के बाद नौ आया, ये एक दूसरे के विपरीत है। छः के बाद में सात आया और इधर यहाँ पे हमारे पास में नौ के बाद में चार आया, ये विपरीत है। बच गया आठ, आठ का विपरीत वो होगा जो दोनों पे दिखाई नहीं दे रहा, इतना हम कह सकते हैं। इसने कहा the sum of face nine and the face opposite to it, it is multiple of three. ठीक है, तीन का गुणज है। तो भैया छः और नौ का देखो विपरीत हैं एक दूसरे के, इनका योगफल किया जाए पंद्रह है, पंद्रह तीन का मल्टीपल है, बिल्कुल ये बात हमारे पास में सत्य है। अलग अंदाज में क्वेश्चन पूछा है। फलक आठ के विपरीत फलक के रूप में एक अभाज्य संख्या है, आठ के विपरीत के रूप में एक अभाज्य संख्या है। आठ का विपरीत तो इन दोनों से हम ज्ञात ही नहीं कर सकते, इन दोनों में आठ का विपरीत तो हम निकाल ही नहीं सकते। आठ का विपरीत वो है जो नहीं दिख रहा, कौन सा नहीं दिख रहा, इसने नाम दे दिए यहां पे सातों के। तो यहां देखो चार पांच छह, तो पांच ऐसा है जो दोनों पे नहीं दिखाई दिया, इस आठ का विपरीत वही होगा। तो आठ के विपरीत फलक के रूप में एक अभाज्य संख्या है, ये भी सही है। तो हम कहेंगे कि सर दोनों के दोनों यहां पे जो है वो फॉलो करते हैं। ये एक नया अंदाज था कि दो आप लोगों को आर्ग्यूमेंट दे दिए और वो भी थोड़ा सा अलग हटके अंदाज में, जैसे पहले नहीं पूछे थे। तो ये चीज नई थी आप लोगों के लिए। आगे आओ, नेक्स्ट देखें। तो एक दर्पण को नीचे दिखाए अनुसार ओजी पर रखा जाए तो दी गई आकृति की सही दर्पण छवि क्या होगी। ओजी पे दर्पण को रखें, दर्पण छवि क्या बनेगी कि सर ये हम लोग देखते हैं यहां पे इसकी दर्पण छवि ऊपर डार्क है, डार्क ऊपर दिखेगा, इसने गड़बड़ कर दी, इधर डार्क इसने गड़बड़ कर दी, यहां पे इसने भी गड़बड़ कर दी। ये लो, कोई से भी एक भाग को पकड़ के एलिमिनेशन पे उतर जाओगे तो एलिमिनेट कर दो फटाफट, तीन ऑप्शंस एलिमिनेट होते ही आपका आंसर आ जाता है। ठीक है, आ गया। अगला देखो, तो उस विकल्प आकृति का चयन करो जो पैटर्न को पूरा करने के लिए नीचे दिए गए चित्र में प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित करेगा। क्वेश्चन मार्क के स्थान पर आपके पास क्या आएगा? ठीक है, तो देखो क्वेश्चन मार्क के स्थान पर जिस तरीके से पैटर्न चल रहा है, एक तो सर ये लाइन है, ये पूरी होनी चाहिए, ये भाग है, ये पूरा हो रहा है इसके अंदर। ठीक है, और देखो ऐसा ही सिमिलर हम इस तरफ एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि चल रहा होगा। ठीक है, तो ये देखिए भैया ऐसा जाएगा और ये इस तरीके से जाएगा। अच्छा, ये यहीं से पास हो रहा है, चलिए बिल्कुल इस तरीके से होना चाहिए, जैसा ट्रेंड है वैसा चलेगा।
तो इसने तो कोई गड़बड़ नहीं करी, इसने सही चलाया है, इसने गड़बड़ कर दी कोने में ही। इसने यहाँ देखो, यहाँ ने कोई गड़बड़ नहीं है, इसको खा गया है, इसने कोना ही अलग ले लिया, ठीक है। तो दो ने तो कोने ही अलग ले लिए और एक ने ये वाली लाइन को गायब कर दिया जो होनी चाहिए यहाँ से पास होने वाली। इस आधार पे कंप्लीशन ऑफ फिगर पे इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया था। आगे बढ़े, नेक्स्ट देखो, तो उस विकल्प का चयन करो जिसमें दी गई आकृति अंतर्निहित है। ऐसा विकल्प जिसके अंदर दी गई आकृति जो है वो हमारे पास में अंतर्निहित होगी, ठीक है। तो देखिए यहां हमारे पास में दी गई आकृति जो है वो अंतर्निहित हो, तो ये देखो ये आकृति किसमें अंतर्निहित होगी। पहली बात तो एक हॉरिजॉन्टल रेखा ऐसी हो जिसके ऊपर एक तिर्यक रेखाएं इस तरीके से आ रही हो। चलिए ये आ, हमारे पास में हॉरिजॉन्टल रेखा है, एक ऐसी तिर्यक रेखा नहीं है। इधर देखो इस पे ये ऐसी तिर्यक रेखा है सर, ठीक है। ये गया, ये डमरू बन जाएगा, इसके नीचे ये भाग आ जाएगा, बिल्कुल सही है। इस रेखा पे तिर्यक रेखा इस जगह थी और ये भाग तो बन रहा है लेकिन ये भाग नहीं बनेगा, उड़ा दो। ये रेखा है, ऐसी तिर्यक रेखा ही नहीं है, उड़ा दो। तो ये थॉट प्रोसेस है। एक तो इस आकृति को तुरंत आप बना सकते थे, क्योंकि एग्जाम में जब ये दिखेगा तो आपको ऑप्शंस नहीं दिखते, आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना पड़ता है एक एक करके, ठीक है। दिमाग में आकृति छपती नहीं है, इसको तो बनाने में आपको टाइम नहीं लगेगा कि आपने ऐसा बनाया, ये लो भैया, और इस तरीके से ये बनेगा, ठीक है। तो इस तरीके से तुरंत बना सकते हो। फिर जाओ ऑप्शंस में इसको मैच करने, इससे क्या होगा, बार बार ऊपर नीचे आप स्क्रॉल नहीं करोगे। स्क्रॉलिंग वास्तव में कुछ सेकंड के समय को खराब कर देती है, भले वो 10-15 सेकंड ही खराब हो रहे हैं, लेकिन हर जगह टाइम को बचाने की सोचनी है आपको, ठीक है। आ गया, नेक्स्ट देखो, उस विकल्प आकृति का चयन करें जिसमें दी गई आकृति उसके भाग के रूप में अंतर्निहित है। तो ये आकृति इसके भाग के रूप में अंतर्निहित हो, ठीक है। तो देखिए ये हमारे पास में कौन से विकल्प के अंदर दे रखा है, करली है इस तरीके से, तो ऐसा कर्ल इसमें नहीं है, ऐसा कर्ल हमारे पास में यहां पर दिया हुआ है, ऐसा इसमें नहीं है, ऐसा इसमें नहीं है। बी हमारे पास में करेक्ट आंसर यहां पर होगा, ठीक है। आगे आओ, अगला देखें, तो उस विकल्प का चयन करो जिसमें दी गई आकृति अंतर्निहित है। ये आकृति कौन से विकल्प के अंदर अंतर्निहित होगी, ठीक है। तो देखो यहां हमारे पास में आ, ये भाग है, यहां से देखें, ठीक है। तो देखो कौन से विकल्प में, बी विकल्प में हमको दे रखा है, बी हमारे पास करेक्ट आंसर यहां पर बनेगा। आ गया, नेक्स्ट देखें, दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं, इस आकृति के अंदर हमारे पास में कितने ट्रायंगल्स हैं, ये आप लोगों से पूछा है, ठीक है। त्रिभुजों की संख्या हमको चाहिए, कंस्ट्रक्शन अप्रोच आप इसके अंदर लगा सकते हैं, ठीक है। जैसे अगर मैं बीच वाले मानक हिस्से की बात करूं इसकी, तो ये एक मानक स्टैंडर्ड हिस्सा है, हमेशा ध्यान रखना, दुनिया का कोई भी चतुर्भुज है अगर उसके अंदर दोनों विकर्ण है तो आठ त्रिभुज बनते हैं।
कितने बनते हैं? आठ बनते हैं। अच्छा, इसमें अकेले में आठ हैं, इसका मतलब यह हुआ कि भैया दो ही विकल्प बचे हैं सवाल में। पहली बात तो साथ के साथ पैरेलल चलो। अब इसके अलावा कितने ट्रायंगल्स हैं कि सर बाहर कोई त्रिभुज दिख रहा है क्या? यहां कोई बाहर त्रिभुज नहीं है, इधर कोई त्रिभुज नहीं बन रहा हमारे पास, इधर कोई त्रिभुज नहीं बन रहा, इधर कोई त्रिभुज नहीं मिल रहा, बन रहा। इनको आपस में मिलाने की वजह से कोई नया ट्रायंगल बाहर निकल रहा है क्या? तो कोई भी नया ट्रायंगल बाहर की तरफ हमारे पास नहीं बन रहा, बचे हुए हिस्सों में कोई त्रिभुज है ही नहीं। तो यहां ये विजन आपका कि आप देख सको काम की चीज बीच के अंदर है आपके पास में, ये आपके पास में मैटर कर रहा है, ठीक है। इनके अलावा और कोई ट्रायंगल हमारे पास में किसी भी तरह का यहां पर नहीं निकला है, कोई भी रेखा, मतलब इनको मिला के देख लो या फिर कैसी भी और रेखा आप मिला के देख लो, उनकी वजह से और नया ट्रायंगल नहीं है। आठ त्रिभुज हमारे पास में होंगे, ठीक है। नेक्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इतने ही अमेजिंग सेशंस आप लोगों के लिए जो हैं हर एक जो लेटेस्ट प्रीवियस ईयर है उनके ऊपर आपके लिए अवेलेबल हैं, ठीक है। लेटेस्ट एग्जाम से जितना आप कनेक्टेड रहेंगे, प्रीवियस ईयर्स को जितना सॉल्व करोगे उतने आपके बार बार Reasoning का रिवीजन होता है, Complete Reasoning का रिवीजन होता है। इससे आपको पता लगता है कि आप जो पढ़ रहे हो वही एग्जाम में आ रहा है, एग्जाम में जो चीजें आ रही हैं वो कितना टाइम ले रही है, क्या उनके अकॉर्डिंग आपके कॉन्सेप्ट बेहतर है या नहीं, वो आप इसको देख करके सीख सकते हो। बहुत सारी नई चीजें एलिमिनेशन थॉट प्रोसेस के अंदर आप अगर मेरे सेशन को देखते हो तो आपको यहां सीखने को मिलती हैं। तो इन सेशंस के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, बेल आइकन पे क्लिक कर लो, ठीक है। और टेली पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम के ऊपर जाना है। सो दैट्स इट, इस शिफ्ट में इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से और किसी शिफ्ट में। Thank you.